चंद्रपुर शहर के गुटकला वार्ड में राजमंगल कार्यालय के पास एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है, जिसमें तीन महिलाएं मलबे के नीचे दब गई हैं। इस बीच मलबे में दबे नागरिकों की संख्या बढ़ने की संभावना है। चंद्रपुर शहर में 60 साल पुरानी तीन मंजिला इमारत ढह गई। एक व्यक्ति के फंसे होने की आशंका है। यह भवन गुटकला वार्ड के राजमंगल कार्यालय क्षेत्र में स्थित है। इस इमारत में पुंडलिक पाटिल और उनका परिवार रहता था। अचानक इमारत हिलने लगी तो परिजन बाहर आ गए, लेकिन आशंका है कि कोई व्यक्ति अंदर फंस सकता है। मलबे में फंसी महिला का नाम शाहिस्ता खान है। चंद्रपुर नगर निगम की टीम और पुलिस मौके पर पहुंची और राहत कार्य शुरू किया। चूंकि यह भवन पुराना और जीर्णशीर्ण है, इसलिए नगर पालिका ने इसे खाली करने की चेतावनी दी थी। अचानक इमारत हिलने लगी तो परिजन बाहर आ गए, लेकिन आशंका है कि कोई व्यक्ति अंदर फंस सकता है। मलबे में फंसी महिला का नाम शाहिस्ता खान है। चंद्रपुर नगर निगम की टीम और पुलिस मौके पर पहुंची और राहत कार्य शुरू किया। चूंकि यह भवन पुराना और जीर्णशीर्ण है, इसलिए नगर पालिका ने इसे खाली करने की चेतावनी दी थी। अचानक इमारत हिलने लगी तो परिजन बाहर आ गए, लेकिन आशंका है कि कोई व्यक्ति अंदर फंस सकता है। मलबे में फंसी महिला का नाम शाहिस्ता खान है। चंद्रपुर नगर निगम की टीम और पुलिस मौके पर पहुंची और राहत कार्य शुरू किया। चूंकि यह भवन पुराना और जीर्णशीर्ण है, इसलिए नगर पालिका ने इसे खाली करने की चेतावनी दी थी। बचाव दल ने सभी को सुरक्षित बाहर निकाला। चंद्रपुर से BCN news के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।